में उरी के आर्मी कैंप में एक आतंकवादी हमला हुआ था जिसमें उन्नीस सैनिक मारे गए थे। उसके बाद एक Surgical-strike की थी भारत ने पाकिस्तान पर, उस पर ये Film बनी है उरी। इसके डायरेक्टर आदित्य धर मेरे साथ मौजूद हैं। पहली Film है उरी आपकी और बहुत डिफिकल्ट Film है आर्मी पर Film बनाना, और वो भी एक ऐसा सब्जेक्ट Surgical-strike जिसकी बहुत चर्चा हुई थी। भारत सरकार ने जाहिर किया था कि Surgical-strike की है पाकिस्तान पर हमने, जिसमें कई सैनिक मारे गए थे। ये डिफिकल्ट सब्जेक्ट आपने क्यों चुना, ये आर्मी बैकड्रॉप पे सब्जेक्ट क्यों चुना?
बेसिकली uh, मेरा बचपन से आर्मी में इंटरेस्ट था और uh, ये एक ऐसी कहानी थी जो हर एक हिंदुस्तानी के बहुत दिल के करीब था, क्योंकि हमने पहली बार एक ऐसा एक्शन लिया था, एक ऐसा ऑपरेशन किया था जिसमें हम पीओके में घुस के हमने टेररिस्ट लॉन्च पैड्स को डिस्ट्रॉय किया था। सो एक्चुअली देखा जाए तो इसमें ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं एज अ स्टोरी कि यार ये स्टोरी वर्क करेगी नहीं, ये स्टोरी वर्क करेगी because one point three billion की आबादी में सबका दिल अपने देश के लिए धड़कता है। तो this was like a no brainer for me, it was perfect choice for me.
ये बताइए कि आ, कितनी मुश्किल मुश्किलात आई आपको ये Film शूट करते वक्त, इस सब्जेक्ट पे काम करते वक्त, क्योंकि ये एक ऐसा सब्जेक्ट है कि डॉक्यूमेंट जो होते हैं क्लासिफाइड होते हैं, भारत सरकार जो है डॉक्यूमेंट जाहिर नहीं करती है एक्चुअल में क्या हुआ था। तो ऐसे में आ, आपने इसकी तैयारी कैसे की, कैसे रिसर्च किया, इसके बारे में बताएं।
सी uh, जब ये अटैक हुआ, Uri attack हुआ, मैं ऑलरेडी एक Film कर रहा था जिसमें फवाद और कटरीना थे, uh, जिसका नाम था रात बाकी, फॉक्स और धर्मा के साथ कर रहा था वो। एंड Uri attack के बाद पाकिस्तानी एक्टर्स बैन कर दिए गए थे and with in ten days एक Surgical-strike हुआ था। अब मैं क्योंकि uh, कश्मीर से हूँ, मैंने टेररिज्म और uh, ये सारी चीज़ें थोड़ा बचपन से सुनता आया हूँ, समझता आया हूँ। तो जब मैंने इसके बारे में रिसर्च शुरू किया, it was definitely very difficult to find anything about it. धीरे धीरे करके कुछ आर्टिकल्स आए थे, कुछ जर्नलिस्ट ने आर्टिकल निकाले, एक इजरायली डिफेंस एक्सपर्ट ने एक पेपर लिखा था इंडियन Surgical-strike के ऊपर। सो, कहीं कहीं से थोड़े थोड़े से सुराग मिलते गए और उनको मैं जोड़ता गया, एक तार बनाता गया। और फाइनली जब मैंने उसको एक स्क्रिप्ट का, एक स्टोरी का शेप में लाया तो uh, मतलब वो kind of it fell in place, like everything, all the details started falling in place. It was literally like to read and study and काफ़ी आर्टिकल्स पढ़ना और काफ़ी, और फिर आपका एक उसकी वजह से एक स्टोरी निकल के आई, उभर के आई। एंड फिर मैंने वो जो स्टोरी थी वो इंडियन आर्मी के साथ शेयर करी, ए डी जी पी आई के साथ। And the funny bit is they told me, and they read it in two days only, and they called me and they told me that twelve producers were trying to get the rights for surgical strike.
Army ने आपको बताया?
हाँ, और अनफॉर्चुनेट चीज़ उनके लिए शायद ये थी कि उनके पास स्टोरी नहीं थी, मेरे पास एक स्टोरी थी।
अच्छा,
And they said that whatever you have researched, it's sixty seventy percent close to what really might have happened. So might have happened.
might have happened.
So uh, obviously, like it's a classified information. So uh, that research really helped. That articles, that reading, that meeting journalists, talking to a lot of people, ex-army people, retired officers. That research helped me a lot in getting the right story.
जैसे कि मैंने आपसे सवाल किया कि ये आपकी डेब्यू Film है और आपने ये डिफिकल्ट सब्जेक्ट क्यों चुना, मेरा एक और सवाल है कि इस Film की शूटिंग ज़्यादातर सर्बिया में हुई है, एक दूसरे देश में हुई है, भारत में नहीं हुई है। तो वो देश सर्बिया देश आपने क्यों चुना? इंडियन कहानी है, इंडियन प्रीमाइस है, लेकिन सर्बिया को शूटिंग के लिए क्यों चुना आपने, इसके बारे में कुछ बताइए।
So uh, हमने सारे एक्शन सीक्वेंसेस सर्बिया में किए हैं प्योरली because जिस तरीके की गन्स और जिस तरीके का इक्विपमेंट हमें चाहिए था, जो सोल्जर्स गियर पहनते हैं, वो हिंदुस्तान में सिर्फ स्पेशल फोर्सेस के पास है एंड स्पेशल फोर्सेस फ्रंट पे है, they are fighting. So to get those things it was really difficult to acquire those things. Import काफ़ी सारी चीज़ें uh, मुश्किल पड़ रही थी, गन्स का इंपोर्ट करना बहुत मुश्किल पड़ रहा था। ऑब्वियसली आप शूटिंग के लिए तो कर नहीं सकते। तो Serbia in terms of topography also कि वो बिल्कुल कश्मीर जैसा लगता है, एंड साथ में because हमारे को ये गन्स वन्स काफ़ी इजीली मिल रही थी, सारा इक्विपमेंट बहुत इजीली मिल रहा था, तो हमारे को लगा कि यार ये तो काफ़ी अच्छा, काफ़ी अच्छी लोकेशन मिल गई है हमारे को। और सर्बिया में एक बड़ी कमाल की चीज़ है कि वहाँ पे छः सौ सात सौ साल पहले हिंदुस्तान से बंजारे गए थे, तो उनको रोमा कम्युनिटी कहते हैं, रोमा, तो वो बिल्कुल हिंदुस्तानी जैसे दिखते हैं। सो, मेरे लिए to have like people to play terrorist और soldier and everything, they were like very close to what Indians look like. तो वो रोमा कम्युनिटी के साथ हमने काफ़ी सारा शूट किया वहाँ पे, and that everything like kind of fell in place. वो बिल्कुल ऐसा लग रहा था कि जैसे उसी लोकेशन के लिए बनी है। And obviously in shooting in India we had to be little sensitive to army कि अगर हम उरी में जाके Uri attack दिखा रहे हैं तो वो आर्मी सोल्जर्स के लिए थोड़ा सा डीमोटिवेटिंग भी हो सकता है। तो we wanted to take it away from India and make sure that we show it in the right light, in the right way possible, the best way possible.
इस तरह की फिल्मों के लिए रिसर्च करना काफ़ी मुश्किल तो रहता ही है, लेकिन रिसर्च के अलावा जब एक्चुअल आप शूटिंग कर रहे थे, भारत हो या सर्बिया हो या जहाँ कहीं भी हो, सबसे ज़्यादा मुश्किल चीज़ क्या आपको पेश कर, सबसे ज़्यादा मुश्किल आपके लिए क्या आई जब आप शूटिंग कर रहे थे? क्या सबसे ज़्यादा मुश्किल रहा आपके लिए इस दौरान, पूरी शूटिंग के दौरान?
ये Film ही पूरी मुश्किल थी, ये बहुत मुश्किल Film थी, and specially for a first time director with the kind of budget we had, it was very difficult. And hats off to my team, hats off to my cast and crew. Everybody has put their blood, sweat, everything into this film कि मतलब पूरी जान लगा दी है हर एक बंदे ने, चाहे वो मेरा डी ओ पी, आर्ट डिपार्टमेंट, मेरे एडिटर, मेरे actors, Yami, Vicky, Mohit, Paresh ji, Kirti, everybody has put their heart, sweat into this film, and everybody After reading the script everybody felt कि यार ये Film हमारे को बंद करनी है, चाहे कुछ भी हो जाए ये Film हमारे को करनी है। और
एक ऐसा एक ऐसा मुश्किल पल जब आपको लगा यार फंस गए यार और आपको समझ नहीं आ रहा अब क्या करें, ऐसा कुछ एक डायलेमा या कुछ इस तरह का द्वंद शूटिंग के दौरान कोई आपको पेश आया?
जैसे मैं बता रहा हूँ, हर दिन हो रहा था ये, हर दिन हमारे को कुछ ना तो कुछ प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ रही थी, हर दिन हमारे को कुछ ना तो कुछ सोल्यूशंस निकालना पड़ा। And the attitude of the crew member कि यार ये प्रॉब्लम है, चलो ये सोल्यूशन निकालते हैं, सोल्यूशन सोचते हैं। And obviously great films are made by great teams. It's not made by a great actor or a great director. It's made by great teams. तो मेरी टीम लकीली बहुत अच्छी थी।
आदित्य, जब भी भारत में ऐसी फिल्में बनती हैं पेट्रियाटिज्म जिसमें काफ़ी इन्वॉल्व होता है, तो पेट्रियाटिज्म के नाम पे जिंगोइज्म ज़्यादा होता है, हो हल्ला ज़्यादा होता है राष्ट्रवाद के नाम पर, उससे बचने की आपने कैसे कोशिश की है?
सी व्हेन जब मैं रिसर्च भी कर रहा था, जब मैंने आर्मी वालों से बात भी करी, what I realized was वो हमारे जैसे ही बड़े नॉर्मल से लोग होते हैं, वो मतलब नॉर्मल सी ज़िंदगी जीते हैं। वो हमारे दिमाग में हम उनको हीरो बनाने के चक्कर में कुछ ज़्यादा एक्स्ट्रा डाल देते हैं। आप अगर नोटिस करेंगे आजकल जो फिल्में बन रही हैं वो बहुत रियल की तरफ, लाइक रियलिस्टिक रियलिज्म की क्लोज है। सो, उसमें अगर आप जिंगोइज्म थोड़ा भी ज़्यादा डालोगे तो वो बहुत ऑफ लगेगी। So we had to be very sure कि यार ये ऐसा ना लगे कि हम कुछ एट्टीज़ की Film बना रहे हैं या नाइन्टीज़ की Film बना रहे हैं, आज की Film बना रहे हैं। And it has to feel very real to audience. उनको लगना चाहिए कि यार ये Film देखने के बाद एक बारहवीं के लड़के को या ग्यारहवीं के लड़के को लगना चाहिए कि मेरे को आर्मी ज्वाइन करनी है।
और आखिरी सवाल, क्या विक्की कौशल आपकी फर्स्ट चॉइस ही थे और क्यों आपको ख्याल है कि विक्की कौशल इस रोल को एकदम सूट करेंगे?
सिंपल सी सिंपल सा आइडिया है इसका कि फर्स्ट टाइम डायरेक्टर हूँ, कोई बड़ा एक्टर इतना इजीली शायद नहीं मिलता मेरे को। ऑल्सो मेरा एक सिंपल क्राइटेरिया था, मेरे को एक बहुत अच्छा एक्टर चाहिए जो मेरे को कम से कम छः मंथ छः महीना शूट से पहले दे दे और शूट के तीन महीना कम्प्लीटली डेडिकेटेड दे दे। तो वो चीज़ें जो थी वो विक्की ने मुझे दी। एंड जो विक्की ने इस जो विक्की ने इस Film में किया है वो मुझे नहीं लगता है कि इस जनरेशन के ज़्यादा एक्टर कर पाएंगे।
उसके आधार पे आपने चुनाव किया।
उसने इस रोल को एक अलग ही आ, वो इस रोल को एक अलग ही लेवल पे ले गया। It's amazing what he has done in this film. It's brilliant.
चलिए आदित्य, abp news से खास बातचीत करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you so much.
Cameraman Ravi Panchal के साथ रवि जैन, abp news Mumbai.
ये है abp news, आपको रखे आगे।